इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Euclide 80 टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल वयस्कों में टाइप दो डायबिटीज मेलिटस के इलाज के लिए किया जाता है। यह सल्फोनिलयूरिया नामक दवाओं के समूह से संबंधित है जो डायबिटीज के मरीजों में ब्लड शुगर नियंत्रित करने में मदद करती है। यह किडनी की क्षति और अंधेपन जैसी डायबिटीज की गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है। Euclide 80 टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर इसके प्रभाव के अनुसार बदला जा सकता है। अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपके ब्लड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें। अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्श किए बिना लेना बंद करते हैं तो आपके ब्लड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको किडनी का नुकसान, अंधापन, नसों से संबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है। याद रखें कि यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवनशैली डायबिटीज को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा को लेने के सबसे आम Side effects में अपच और पेट खराब होना शामिल है। इससे ब्लड ग्लूकोज का स्तर भी कम हो सकता है, यानी कि हाइपोग्लाइसीमिया। सुनिश्चित करें कि आप लो ब्लड ग्लूकोज लेवल के लक्षणों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर दर्द और कपकपी को पहचानते हैं और इससे निपटना जानते हैं। इसकी रोकथाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लूकोज का तेज़ी से काम करने वाला स्रोत जैसे कि शुगर वाले खाद्य पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना ज़रूरी है। शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए। इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी हृदय रोग, थायराइड रोग या कुछ हार्मोनल बीमारियां थी तो अपने डॉक्टर को बताएं। यह उपयुक्त नहीं हो सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लिवर फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।